अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर थर्टी यानी कि तीस पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि ahmad feraz की लिखी हुई दूसरी gazal है। पहली gazal को मैं आप लोगों को ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में यानी कि चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन में पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो यानी कि इसके पहले वाला वीडियो देख सकते हैं और आसानी से पढ़ सकते हैं। ठीक, इस वीडियो में मैं आप लोगों को डायरेक्ट दूसरी gazal को पढ़ाऊँगी, क्योंकि ahmad feraz के बारे में सारी डिटेल्स, जो इस चैप्टर के लेखक है ahmad feraz, इनके बारे में सारी जानकारी, सारी डिटेल्स मैं इसके पहले वाले वीडियो में ही यानी कि चैप्टर नंबर ट्वेंटी नाइन में ही बता चुकी हूँ। ठीक है, तो हम लोग डायरेक्ट इस gazal को समझते हैं। चलिए मैं आप लोगों को इस gazal के प्रत्येक लाइन को पढ़कर इसका मतलब समझाती हूँ। ठीक है, तो चलिए मैं निकालती हूँ ahmad feraz की दूसरी gazal. हम्म, तो दे-, देखिए, लिखे हैं ahmad feraz कि तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चिराग, लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चिराग। यहाँ पर इस पहले लाइन में ahmad feraz कह रहे हैं कि तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चिराग, यानी कि तुम तो खुद एक सूरज हो। औरत को बोल रहे हैं कि तुम खुद एक सूरज हो और तुम्हारे होते हुए महफिल में चिराग जलाने की क्या ज़रूरत, महफिल में रोशनी करने की क्या ज़रूरत, तुम तो खुद एक सूरज हो। और लोग क्या सादा हैं, लोग के पास दिमाग नहीं है, उनके पास समझ नहीं है कि वो तुम्हारे होते हुए, सूरज के होते हुए वो चिराग को जला रहे हैं। ठीक, अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा है, खुद नहीं रखते तो औरों के बुझाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं ahmad feraz कि वो लोग जो अपनी ज़िंदगी में हमेशा फेल हैं, ठीक, उनके पास कोई काम नहीं है, वो हमेशा जो है ना लोगों की बुराइयाँ करते हैं और वो अपनी ज़िंदगी में कभी सक्सेस नहीं है, उनके घर का खुद का चिराग बुझा हुआ है, ठीक, वो खुद कुछ नहीं कर सकते हैं, तो दूसरों के घर चले जाते हैं दूसरे, दूसरों के चिराग बुझाने के लिए। ठीक है, तो वही यहाँ पर बोला रहा है, खुद को खुद रख नहीं रखते औरों के बुझाते हैं चिराग। वो अपने महरूमी के एहसास से तो शर्मिंदा है, लेकिन खुद तो चिराग नहीं थे, खुद के चिराग तो बुझा हुआ है और दूसरों के घर भी चले जाते हैं दूसरों का चिराग बुझाने के लिए। बस्तियाँ दूर हुई जाती हैं रफ्ता रफ्ता, दम बदम आंखों से छिपते चले जाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं कि बस्तियाँ दूर हुई जाती हैं रफ्ता रफ्ता। अभी जो है ना लोग, इस दुनिया के लोग जो है एकदम लगातार रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं, एकदम तेज़ी से डिजिटल लोग होते जा रहे हैं, डिजिटल इंडिया, ठीक है, मतलब लोग डिजिटल होते जा रहे हैं। और इस मतलब रफ्तार में जो है ना, जो बस्तियां हैं, जो यादें हैं, वो पीछे छूटती चली जा रही हैं। वो लोगों के बीच अपनापन जो पहले हुआ करता था, अब वो लोगों के बीच नहीं रहा। ठीक है, पहले जैसा वो माहौल ही नहीं है। ठीक है, और लोग जो है ना लगातार तेज़ी से रफ्-, रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं और यही कारण है कि जो बस्तियाँ, जो यादें हैं, वो पीछे चली जा रही है और दम बदम और लगातार जो है ना छिपते चले जाते हैं चिराग, और वो जो चिराग है वो भी छिपते चला जा रहा है। चिराग आप बोल सकते हैं मोमबत्ती का चिराग, या फिर आप बोल सकते हैं दिया का चिराग, मतलब किसी भी चीज़ का, मशाल का चिराग।
तो वो चिराग जो है वो दम बदम बुझते चला जा रहा है। क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं जो ज़माने की हवाओं से बचाते हैं चिराग। यहाँ पर ahmadferaj बोल रहे हैं कि क्या खबर उन लोगों को कि उनका दामन भी भड़क उठता है जो हवाओं में चिराग को बचाने के लिए जाते हैं। मान लीजिए तेज़ हवा चल रहा है, उसी में चिराग जल रहा है, आप बोल सकते हैं मोमबत्ती का चिराग या फिर दिया, मतलब किसी भी चीज़ का चिराग जल रहा है, ठीक है। तो तेज़ हवाओं में चिराग को जो लोग बचाने के लिए जाते हैं उनको क्या खबर कि उनको क्या पता कि उस चिराग का जो लौ है उनके दामन में भी लग जाए और दामन में लग जाने की वजह से, पकड़ जाने की वजह से उनका दामन भड़क उठे, उनका दामन जल उठे और उसके वजह से उनका खुद का नुकसान हो जाए। उनको क्या खबर। मतलब इस लाइन के माध्यम से ahmadferaj लोगों को ये बताने की कोशिश की है कि आज भलाई का ज़माना नहीं रहा, जाओ दूसरों की भलाई करने और ख़ुद बदनाम होकर वहाँ से चले आओ, ठीक है। तेज़ हवाएं चल रही है, चिराग जल रहा है और वहाँ पर जाओ चिराग को बचाने के लिए बुझने से, तो चिराग का वही जो लौ है आपके दामन में लग जाता है और आपका दामन भड़क उठता है, आप खुद जल जाते हैं, आपका खुद का नुकसान हो जाता है। तो इस माध्यम से ये बताने की कोशिश किया है कि जाओ दूसरों की भलाई करने के लिए और ख़ुद बदनाम होकर चले आओ, आज भलाई का ज़माना ही नहीं रहा। इस माध्यम से यही बताने की कोशिश की है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। गोसे बख्त है हम लोग पे रोशन है ज़मीर, खुद अंधेरे में है दुनिया को दिखाते हैं चिराग। यहाँ पर ahmadferaj बोल रहे हैं कि हम लोग बदकिस्मत हैं, बदनसीब हैं, हम लोग खुद अंधेरे में हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग हमारे अंदर समझ नहीं है, हम लोग खुद समझदार हैं, हमारे पास अक्ल है, ठीक है, हमारे पास ऐसी समझ है कि हम दूसरों को समझा सकें। हमारे, हमारा नसीब हमारा साथ नहीं दी, हम लोग खुद अंधेरे में हैं, लेकिन हाँ दूसरों को चिराग दिखा सकते हैं, दुनिया को चिराग दिखा सकते हैं और दूसरे लोगों को समझा सकते हैं। भले ही हम खुद अंधेरे में, हमारा नसीब साथ नहीं दिया तो हम अंधेरे में रह गए, लेकिन दूसरों को चिराग दिखा सकते हैं, दूसरों को समझा सकते हैं बातों को, ठीक है। बस्तियाँ चांद सितारों के बसाने वालों कर रहे अर्ज़ पे बुझने चले जाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं कि बस्तियाँ चांद सितारों पे बसाने वालों, यानी कि वो लोग जो अपने घर को बनाने चले जाते हैं, अपने घर को बसाने चले जाते हैं चांद सितारों पे, चांद पर, सितारों पर, मंगल ग्रह पर आजकल लोग जा रहे हैं ना, तो चांद सितारों पर अपने घर बनाने वालों, घर बसाने वालों, ज़रा सुनो, तुम जहाँ पर अभी रह रहे हो वहाँ का तो चिराग जला लो। जिस पृथ्वी पर तुम रह रहे हो वहाँ का तो खुद का आसपास का चिराग बुझा हुआ है, वहाँ के खुद के आसपास का माहौल ठीक नहीं है, खुद का चिराग तो बुझा हुआ है, पहले वहाँ का तो आसपास का चिराग बुझा लो, वहाँ का एनवायरनमेंट ठीक कर लो, फिर चले जाना तुम मंगल ग्रह पर, चांद सितारा पर अपने घर को बसाने के लिए, ठीक। ऐसे बेदर्द हुए हम भी कि अब गुलशन पर बर्क़ गिरती है तो ज़िंदा में जलाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं ahmadferaj कि ऐसे अब हम लोग बेदर्द हो गए हैं, कि हम लोग जेल में हैं और बाहर अगर कहीं बिजली गिरती है, गुलशन में अगर बिजली गिरती है तो हम लोग अंदर जेल में चिराग जलाते हैं और ख़ुश होते हैं कि चलो हम बाहर नहीं थे, नहीं तो हम हम पर भी बिजली गिर जाती और हम भी इस दुनिया से टाई बोल जाते, यानी कि हम भी इस दुनिया से चले जाते, तो चलो हम लोग जेल के अंदर थे, ठीक है। मतलब ऐसे हम लोग बेदर्द हो गए हैं, ठीक। हम लोग खुशी मना रहे हैं कि हम लोग बच गए, लेकिन इस चीज़ का दुख नहीं है कि जो बाहर गुलशन में बाहर जो लोग थे उन पर बिजली गिरी, वो लोग मर गए, तो उसका दर्द नहीं है। खुशी इस बात की है कि हम लोग ज़िंदा हैं, ऐसे हम लोग बेदर्द हो गए हैं, ये ahmad feraj बोल रहे हैं, ठीक है। ऐसी तारीकियाँ आंखों में बसी है कि फ़िराज़, रात तो रात है, हम दिन को जलाते हैं चिराग। बोल रहे हैं, ये लास्ट लाइन है, ahmad feraj इस लास्ट लाइन में बोल रहे हैं कि इतना अंधेरा हमारी ज़िंदगी में आ गया है, इतना अंधेरा छा गया है हमारी ज़िंदगी में कि रात तो रात हम दिन में भी चिराग जलाते हैं। हमारी आंखों पर इतना अंधेरा छा गया है, हमारी ज़िंदगी में अंधेरा ही अंधेरा छा गया है कि रात तो रात हम दिन में भी चिराग जलाते हैं। रोज रो, लोग तो रात को ही चिराग जलाते हैं, मैं दिन में भी चिराग जलाता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का चैप्टर नंबर 30 30 कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।